Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics के अंदर। हमने लास्ट लेक्चर्स के अंदर जो हमारा न्यूक्लियस का लेक्चर चल रहा था, हमने प्रकीर्णन सूत्र को प्रूफ किया था। आज हम नाभिक के आकार, उसका साइज कैलकुलेट करेंगे और नाभिक की डेंसिटी, नाभिक का घनत्व किस तरीके से हमारे पास प्राप्त होता है। ओके, तो देखिए प्लीज़ किस तरीके से हमारे पास प्राप्त होगा। अब नाभिक के साइज को कैलकुलेट करने के लिए सब सबसे पहले देखिए आप, अब ये हमारे पास अल्फा कण प्रकीर्णन के लिए मान लेता हूं मेरे पास ये अल्फा पार्टिकल्स है और ये मेरे पास क्या है, न्यूक्लियस है, नाभिक है, और ये ए और ये पी यहाँ से डिस्टेंस है। अब ये क्या पी पॉइंट क्या है, जहां पर न्यूक्लियर का क्या होगा, प्रकीर्णन होगा, और यहां से यहां तक की डिस्टेंस एक्स मिनिमम है। ओके, यहां से नाभिक से पी तक की डिस्टेंस जो है वो एक्स मिनिमम, और वी वेग से क्या है, we note वेग से जो है वो अल्फा कण क्या हो रहा है, प्रकीर्णित हो रहा है। ओके, अब फर्स्ट पार्ट करना था हमें, साइज कैलकुलेट करना था, आकार कैलकुलेट करना है, साइज आकार हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेट के लिए हमने हमारे पास जो प्रकीर्णन है, अब देखिए प्रकीर्णन कहाँ पर होगा, किस तरीके से होगा। हमारे पास जो प्रकीर्णन है वो 180 डिग्री पर होगा। सबसे पहले ये बात समझना बेहद ज़रूरी है कि जो प्रकीर्णन है, मान लीजिए इस तरीके से प्रकीर्णन होगा तो 180 डिग्री पर होगा। क्या होगा, 180 डिग्री पर प्रकीर्णन होगा। अब देखिए, अब यदि समीपवर्ती बिंदु यानी जो इसके पास वाले पॉइंट को यदि जीरो मान लिया जाए तो वहां की वहां की जो स्थितिज ऊर्जा है, जो स्थितिज ऊर्जा है वह गतिज ऊर्जा में क्या होगी, कन्वर्ट होगी, रूपांतरण होगा। ओके, गतिज ऊर्जा में क्या हो जाएगा, रूपांतरण, यानी स्थितिज ऊर्जा का गति ऊर्जा में रूपांतरण होगा। अब हम कह सकते हैं कि ऊर्जा संरक्षण के नियम अनुसार, किसके, ऊर्जा संरक्षण के नियम अनुसार, तो क्या होगा ऊर्जा संरक्षण के नियम अनुसार। अब देखिए ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या होगा, one by half M V naught. V naught क्या है, टक्कर से, यानी किसी पार्टिकल एक्स पार्टिकल जो है उसके हमारे पास जो अल्फा कण प्रकीर्णन की जो वेग की दर, अब देखिए one by four pi epsilon naught Z E upon E, और जेड ई क्या है, इलेक्ट्रॉन और जो हमारे पास न्यूक्लियर का, और यहाँ डिस्टेंस जो है वो एक्स मिनिमम है, जो रेडियस है वो एक्स मिनिमम है। और यहाँ से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, एक्स मिनिमम क्या आएगा हमारे पास, अब के one upon four pi epsilon जो कि के लिख दीजिए, Z E square upon half M V naught square, और ये हमारे पास क्या आ जाएगी, एक्स मिनिमम की वैल्यू आ जाएगी। क्या आ जाएगी, एक्स मिनिमम की वैल्यू। अब देखिए यहां पर दो तीन रिजल्ट निकलेंगे। सबसे पहले रिजल्ट को देखिए आप, अकॉर्डिंग टू साइंटिफिक, अकॉर्डिंग टू साइंटिफिक जो ई है half M naught V square जो है वो 5.86 इलेक्ट्रॉन वोल्ट मापी गई है। ओके, अब प्रैक्टिकली क्या होगा, प्रैक्टिकली क्या है हमारे पास, और, और हमारे पास जो एक्स मिनिमम की वैल्यू है वो इकतालीस पॉइंट पाँच दस की पावर फोर्टी फाइव, ये हमारे पास क्या हुई, साइंटिफिक की वैल्यू हमारे पास कैलकुलेट हुई है। अब क्या है, नाभिक का आकार कैलकुलेट करना है, नाभिक का जो साइज कैलकुलेट करना है, आकार कैलकुलेट करना है, या अपन कह दें रेडियस कैलकुलेट करनी है, त्रिज्या कैलकुलेट करनी है, उसके लिए हम यदि अल्फा कण पार्टिकल्स को, अल्फा कण वाले को, और हमें कैलकुलेट करने के लिए जो उसकी रेडियस है, जो हमारे पास उसकी रेडियस जो है वो इस तरीके से होती है, हम रेडियस को गोले के रूप में मानते हैं pi R naught cube A one by four R cube, और यहाँ से मेरे पास जो आर क्यू आर आता है रिलेशन आर नोट ओके ए की पावर वन बाई थर्ड। तो ये हमारे पास एक रिलेशन आता है जिसके जरिए हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, रेडियस को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, या इसके रूप में ये रिलेशन आता है जिसके जरिए हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, हम इसकी रेडियस को कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, तो अब ये क्या है, नाभिक का जो आकार है, अब यहाँ लिख, नाभिक का जो आकार है वो द्रव्यमान के क्या होगा, वन बाई थर्ड घात के समानुपाती होता है। क्या होता है, वन बाई थर्ड घात के समानुपाती होता है। और हम यहां से कह सकते हैं कि आर जो है वो ए की पावर समानुपाती वन बाई थर्ड। ओके, तो ये बात की मैंने साइज के अकॉर्डिंग यहां पर। अब ग्राफिकल रिप्रेजेंट किस तरीके से होगा, अब मुझे कैलकुलेट क्या करना है, यहां पर देखिए, अब यहां पर मैं बात करूं कि यहाँ एक्स मिनिमम जो यहां से यहां तक की डिस्टेंस है, अब जो ग्राफ है वो इस तरीके से मेरे पास प्राप्त होता है, और ये हमारे पास क्या है, आवेग है, आवेश है किसका, जो आवेश घनत्व है, जो आवेश घनत्व है। यदि हम प्रैक्टिकल करें तो इस तरीके से मेरे पास प्राप्त होगा, और ये एक्स बाई टू दूरी। अब देखिए नाभिक से बिंदु एक्स से वह दूरी जो उसे 50% क्या कर दे, कम कर दे, जो उसे 50% क्या कर दे, कम कर दे, क्या कम कर दे, आवेश घनत्व को क्या कर दे, कम कर दे। ओके, तो ये हमारे पास क्या होगी, डिस्टेंस हुई। तो इतना का पोर्शन जो है वो आपने फर्स्ट पार्ट के अंदर कंप्लीट करना है। क्या करना है, सबसे पहले हमने एक्स मिनिमम निकाला, अल्फा कण पार्टिकल्स की संरचना निकाली, फिर हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंट को कंप्लीट किया। ओके, तो इस तरीके से आपने क्या करनी है, इसकी वैल्यूज को कंप्लीट करना है। सेकंड देखिए आप, सेकंड किस तरीके से करेंगे? अब हमें कैलकुलेट करना है नाभिक का घनत्व। नाभिक का घनत्व किस तरीके से होगा? डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? डेंसिटी का द्रव्यमान बटे आयतन, डेंसिटी का द्रव्यमान बटे आयतन। अब हमें द्रव्यमान किसका निकालना है? अब हमें द्रव्यमान निकालना है नाभिक का। सेकंड बात, नाभिक का घनत्व, ओके, नाभिक का घनत्व, द्रव्यमान कैलकुलेट करना है, सॉरी यहाँ घनत्व कैलकुलेट करना है। मान लो यदि नाभिक को गोले का एक भाग माना जाए, गोले का भाग माना जाए तो क्या करेंगे? यदि हम नाभिक को गोले का एक पोर्शन मान लें, गोले का एक पार्ट मान लें, तो नाभिक का घनत्व, नाभिक का घनत्व, और इसे हम लिखते हैं एन पी से, ओके, नाभिक का घनत्व। तो क्या होगा? नाभिक का द्रव्यमान बटे नाभिक का आयतन, नाभिक का द्रव्यमान बटे नाभिक का आयतन। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस फॉर्मूले के अंदर हमें क्या क्या बातें चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल क्या चाहिए? नाभिक का जो न्यूक्लियस का द्रव्यमान। और न्यूक्लियस का द्रव्यमान कैलकुलेट कैसे होगा, किस तरीके से निकालेंगे? न्यूक्लियस का द्रव्यमान होगा नाभिक के द्रव्यमान, न्यूक्लियस का द्रव्यमान जो होगा वो नाभिक की द्रव्यमान संख्या एन ए, नाभिक की द्रव्यमान संख्या एन ए व नाभिक के भार, नाभिक का जो भार हमारे पास है एम नोट, ओके, नाभिक की द्रव्यमान संख्या एन ए, द्रव्यमान संख्या लिखना है, ओके, और नाभिक का द्रव्यमान एम नोट के गुणनफल होता है। अब देखिए ये इस तरीके से होगा एन ए और एम नोट, नाभिक का द्रव्यमान और नाभिक के द्रव्यमान की संख्या और नाभिक का द्रव्यमान। तो द्रव्यमान की संख्या हमारे पास ये होगी। सेकंड बात करें अपन, नाभिक का आयतन, नाभिक का आयतन। अब आयतन की बात कर रहे हैं, अब आयतन को हमने क्या लिखा कि नाभिक जो है वो गोले की तरह व्यवहार कर रहा है, तो हमने four by three pi R cube लिख दिया। अब गोले की तरह व्यवहार कर रहा है तो यहां पर क्या होगा, पाई बाई are note की पावर थ्री ए। क्यों? क्योंकि are note क्या थी, यहां पर मिनिमम डिस्टेंस थी और ए हमारे पास एरिया होगा। तो हमारे पास जो नाभिक की द्रव्यमान इस तरीके से आया। अब क्या करनी है, put value one and second, okay, तो इसमें पुट कीजिए एन पी क्या आएगा मेरे पास, नाभिक का द्रव्यमान N A M naught upon के अंदर four by three pi R naught cube A, four by three pi R naught cube A. अब इसको सोल्व करना है और कुछ भी नहीं करना है। एग्जाम के अंदर डायरेक्ट पूछा जाता है कि नाभिक के साइज आकार को ज्ञात कीजिए और नाभिक के घनत्व को कैलकुलेट कीजिए। One by half, one and one by half, यानी तीन मार्क्स के अंदर दोनों पूछे जाते हैं और वन मार्क्स में पूछा जाता है। ये एक न्यूमेरिकल की तरह वर्क कर रहा है। यहाँ मैं लिख रहा हूँ कि ये न्यूमेरिकल की तरह वर्किंग है इसकी। ओके, न्यूमेरिकल की तरह वर्किंग है। अब क्या करना है, इस फॉर्मूले के अंदर कोई नई टेक्निक नहीं लगानी है, सिर्फ वैल्यू रखनी है। अब वैल्यू एन ए एम ओ की तीन इंटू सात into one by six ten की power minus thirty one. Okay, क्यों लिखा तीन सात द्रव्यमान। ओके, अब देखिए are note की वैल्यू कितनी है मेरे पास, are note की वैल्यू, are note की वैल्यू मेरे पास आएगी one point third into ten इसके power forty five, one point third ten इसकी पावर माइनस फोर्टी फाइव। ओके, तो ये हमने वैल्यूज यहाँ रखनी है। तो रखिए वैल्यू, एन पी कितना आएगा तीन into seven, one point six ten की power minus thirty one, four by three, three point one four, और यहाँ पर क्या आएगा मेरे पास one by third into ten के पावर फोर्टी फाइव की क्यूब, और यहाँ पर ए वन, ए इंटू तीन। ओके, तो एन पी की वैल्यू कितनी आएगी, कैलकुलेशन कीजिए, twenty one, one point six thirty one, और यहाँ पर तीन से तीन और चार तीन बारह, बारह इंटू यहाँ फोर, और यहाँ कितना आ जाएगा three point four, अब one by three into ten की पावर फोर्टी फाइव की पावर थर्ड, और इसे हम सोल्व करेंगे तो दो इंटू दस की पावर सेवन आएगा। कितना आएगा, दो इंटू दस की पावर सेवन के जी into metre cube, K जी into metre cube. Okay, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी, वैल्यूज आ जाएंगी। ये हमारे पास क्या आ जाएंगी, वैल्यूज हमें कंप्लीट होगी। तो कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ हमने क्या किया, यहाँ पर नाभिक के घनत्व का फॉर्मूला लगाया। रोक बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। द्रव्यमान को किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, द्रव्यमान क्या होगा, नाभिक में द्रव्यमान की संख्या और नाभिक का द्रव्यमान, द्रव्यमान की संख्या और नाभिक का द्रव्यमान। सेकंड बात देखिए, नाभिक का आयतन कैलकुलेट करना है, तो आयतन किसके बराबर है, हमने कहा कि नाभिक जो है वो गोले की तरह व्यवहार कर रहा है, तो हमने गोले की तरह व्यवहार करवाया। ओके, तो हमने वैल्यू रखी और ये वैल्यू हम क्या करते हैं, यहाँ से जानते हैं, we know that लिख देना आप, हम जानते हैं। ओके, तो ये वैल्यू हमने यहाँ पर पुट की और हमारे पास आंसर प्राप्त हुआ। तो मुश्किल नहीं है, ये क्वेश्चन इजी है और हमने जस्ट नाभिक के साइज और नाभिक की रेट, अ, घनत्व को कैलकुलेट किया है। रेडियस को इस तरीके से हमने कैलकुलेट किया है, क्या हमारे पास रेडियस आएगी। ओके, तो ये हमारे पास था बेसिक जो लेक्चर है उसको हमने कंप्लीट किया है। ओके, अब छोटी सी बात और देखिए, एक एम यू क्या होता है। अब यहाँ पर एक छोटी सी बात और लिख लीजिए आप, एक एम यू, एक एम यू का मतलब क्या है, कहीं हम आगे वाले लेक्चर्स में यूज करेंगे। कार्बन बारह के परमाणु का द्रव्यमान अब देखिए, कार्बन 12 के परमाणु के द्रव्यमान, परमाणु के बारहवें भाग को क्या कहा जाता है? एक एम यू कहा जाता है। तो आप ये नोट कीजिएगा, एक एम यू क्या है? कार्बन 12 समस्थानिक जो है, कार्बन 12 के बारहवें भाग को, यानी वन बाई बारह, वन बाई बारह आएगा, वन बाई बारहवें भाग को क्या कहा जाता है? एक एम यू कहा जाता है। ओके, तो आज के लेक्चर में हमने इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में अपन नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। ओके, न्यूक्लियर से संबंधित, इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित और हमारे पास क्वांटम मैकेनिक्स से संबंधित संपूर्ण लेक्चर आपके इस YouTube channel पर उपलब्ध हैं। आप वीडियोस को देखें, लेक्चर्स लगाएं, निरंतर जो हाँ आपके लिए सेवाएं हैं वो चालू रहेंगी। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। धन्यवाद, ऑल ऑफ यू।